हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। SSC CONSTABLE GD final result निकल गया, उसके बाद ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट भी जारी होने लग गए हैं। हमारे कुछ साथी विदहेल्ड हैं और जो विदहेल्ड हैं उसमें से देखिए कुछ लोग ऐसे हैं हमारे पास कॉल भी करते हैं, मैसेज आते हैं, सर मैं तो जेन्युइन कैंडिडेट हूँ, मेरा क्यों रुक गया, मेरा कब क्या होगा, कैसे होगा। कुछ हमारे साथी देखिए ऐसे हैं कि जिनका विदहेल्ड नहीं था उसके बावजूद भी अब विदहेल्ड हो गया, उनका कैसे हो गया वो पूरा दिखाएंगे। और दूसरी बात यह है कि जो सस्पेक्टेड केस है अब मेरिट में आने के बाद भी सस्पेक्टेड केस डिटेक्ट हो रहा है, यानी कि डोजियर आपका चेक हो रहा है। डोजियर मतलब आपके जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो चेक हो रहे हैं, पूरा वेरीफाई हो रहा है। उसमें यदि कोई विसंगति आ जाती है तो वो ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट जो है वो भी कैंसिल हो रहा है। यहाँ पर आपको देखिए एक लेटर जो ये दिखाई दे रहा है, ये office of the DIG police CRPF Avadi Chennai से जारी हुआ है, इक्कीस दो हज़ार इक्कीस फैब। अब यहाँ पर क्या है ये कैंडिडेट का देखिए, ये जो हमें फॉरवर्डेड मिला है इसमें एड्रेस नहीं था। Regarding cancellation of offer of appointment issued for the post of constable general duty exam in CAPF allotted to CRPF in continuation to this office letter number even number dated, देखिए 12 फरवरी 2021 को इनका लेटर जारी हुआ है और उसके बाद इनको 20/2 को फिर ये लेटर जारी हो गया। उसमें लिखा गया है कि on, on going through your dossier thoroughly your case has been detected as suspected case. जितने भी हमारे विदहेल्ड के साथी हैं वो सस्पेक्टेड है, इस वजह से उनका रुका हुआ है। As per directions received from DIGP recruitment directorate CRPF New Delhi vide letter number letter number A six one two thousand eighteen recruitment SSB constable GD two thousand eighteen dated fifteen Feb two thousand twenty first and signal 17th Feb 2021. Offer of appointment issued earlier in such case is required to be cancelled and cancelled due to variation in specimen signature, handwriting and left thumb impression LTI। यदि आपका सिग्नेचर में, हैंडराइटिंग में या थंब इंप्रेशन में किसी प्रकार का यदि वेरिएशन है तो आप सस्पेक्टेड केस हैं। और ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट जो 266 हमारे साथी हैं उनका तो देखिए रुका हुआ है, विदहेल्ड है, उसके बावजूद जो हमारे साथी सेलेक्ट लिस्ट में हैं उनका भी रुक गया है। क्योंकि यदि कोई फ्रॉड होगा तो देखिए उसको वर्दी नहीं मिलेगी, ये मैं बता देता हूँ आपको, गारंटी के साथ बता देता हूँ कि कोई फ्रॉड तरीके से वर्दी नहीं पा सकता। अब ये जो है यहाँ पर देखिए कहा है your case will be considered only after completion of verification of genuineness of candidature from CFSL oblique CFPB authorities. अब ये CFSL क्या है, तो देखिए ये CFSL है सेंट्रल फॉरेंसिक साइंस लेबोरेटरी।
और ये सी एफ पी बी भी यही है, इनकी फॉरेंसिक से इनका जो है जो वेरिफिकेशन होगा, जो हमारे जितने भी विदहेल्ड के साथी हैं उनका सबका वेरिफिकेशन होगा। अब इनका तो ज्वाइनिंग भी जारी हो गया था, 12 फरवरी 2021 को लेटर जारी हो गया था, उसको कैंसिल कर दिया गया है और इसमें साथ में दे दिया गया है कि hence there is no need to report in this GC on और before fifteen March two thousand twenty first as directed earlier, this is for your information. अब सब कुछ हो गया, ज्वाइनिंग भी आ गई, मिठाई बंट गई, लेकिन अब फिर तलवार लटक गई। तो ये तलवार लटकने वाला जो काम है ये बड़ा ख़तरनाक है। देखिए दूसरा आपको एक लेटर और दिखा देते हैं। ये तो पूरा हमारे पास फॉरवर्डिंग ऐसा ही आया है, कैंडिडेट का पूरा सब कुछ नाम वगैरह दिया हुआ है। अब इसमें देखिए कुछ हमें साथी बोल बताते हैं कि ये फेक है। फेक नहीं है दोस्तों, ये जो है एक्चुअली क्लेरिकल मिस्टेक है। ये जो टाइपिंग मिस्टेक, आप जैसे ही जो लोग वहाँ पे टाइपिंग करते हैं क्लर्क, उनसे टाइपिंग गलती हो जाती है। नियुक्ति प्रस्ताव रद्द करने के संबंध में कृपया इस कार्यालय के समसंख्यक नियुक्ति प्रस्ताव दिनांक 13 फरवरी 2021 के संदर्भ में आपको सूचित किया जाता है कि कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से सीएपीएफ द्वारा आयोजित सिपाही जीडी भर्ती 2018 के परिणाम स्वरूप आपका चयन अस्थायी रूप से केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल में सिपाही जीडी के पद पर होने के फलस्वरूप उक्त नियुक्ति प्रस्ताव में दी गई शर्तों के साथ दिनांक 14 मार्च 2021 तक इस कार्यालय में रिपोर्ट करने हेतु नियुक्ति प्रस्ताव आपके घर के पते पर भेजा गया था। सिपाही जीडी भर्ती 2018 पीएसटी पीटी भर्ती के दौरान आपके अंगूठे के निशान बायोमेट्रिक मशीन से मिलान नहीं होने के कारण भर्ती बोर्ड द्वारा आपसे हस्ताक्षर, लिखावट एवं अंगूठे के निशान से संबंधित फॉर्म भरवाया गया था। इस विषय में सूचित किया जाता है कि आपके हस्ताक्षर, लिखावट, अंगूठे के निशान को इस कार्यालय द्वारा सत्यापन किया जाना है। अतः आप वर्तमान में आपको केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल में सिपाही जीडी के पद पर इस कार्यालय द्वारा जारी नियुक्ति प्रस्ताव संख्या आर दो आठ ऑब्लिक दो हज़ार उन्नीस स्थापना पाँच दिनांक तेरह दो दो हज़ार इक्कीस को रद्द किया जाता है। अब ये इन रद्द कर दिया यहाँ पे। अब ये तो एक्चुअली सेलेक्ट कैंडिडेट हैं, इनका जो नंबर है वो मैं आपको दिखा देता हूँ कितने नंबर पेज पर है। ये रिज़ल्ट हमने ले लिया, ये सेलेक्ट कैंडिडेट है, ये रोल नंबर और ये पूरा नाम। आप इनको कौन सा फोर्स मिला है तो इनको फोर्स जो है सी सी आर पी एफ मिला है। डिस्ट्रिक्ट कोड जो सॉरी स्टेट कोड जो है बारह इनका गुजरात का है, जनरल डिस्ट्रिक्ट एरिया से हैं, ये आप पूरा देख सकते हैं। तो दोस्तों जो हमारे साथी विदहेल्ड वाले हैं उनको डरने की ज़रूरत नहीं है। यदि आप जेन्युइन कैंडिडेट हैं आपको बिल्कुल आपका वेरिफिकेशन सही होगा। C F S L central forensic science lab जो है वो आपका हैंडराइटिंग एक्सपर्ट वहाँ पे हैंडराइटिंग का मिलान करेंगे। और जो फ्रॉड है उनको मैं बता देता हूँ कि वो उम्मीद छोड़ दें कि हमें वर्दी मिल जाएगी।
तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं, और यदि आपका भी कोई पॉइंट है तो आप हमारे साथ डिस्कस कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा व्हाट्सअप नंबर दिया है, उस पर सिर्फ देखिए व्हाट्सअप करें। आप लोग अनावश्यक कॉल करते हैं, वीडियो कॉलिंग, वॉइस कॉलिंग, वो सब हम अटेंड नहीं कर पाएंगे। कॉल पर जो डिस्कशन है उससे पहले आप एक व्हाट्सएप मैसेज कीजिए, यदि आपको कैसा आपका पॉइंट है उसके अकॉर्डिंग आपको बता दिया जाएगा। तो दोस्तों अब रुकना नहीं, अब थमना नहीं, अब ठानना है, वर्दी को हर हाल में पाना है। जय हिंद।